दोस्तों क्या आपको भी लगता है कि आप फेल हो गई हैं, बाकी लोगों के तुलना में आप उमर में तोड़े बड़े हो, आपके पास मैनत करने के लिए समय नहीं है, अगर ऐसे विचार आपके दिमाग में हैं, तो इन सब बातों को निकाल दीजा, जिंदगी के जंग के म मैदान में उमर नहीं होसला देखा जाता है, केलने वाले का शरीर नहीं जिगर देखा जाता है, यूँ तो ताकतवर सिर्फ आती होते हैं, लेकिन कभी-कभी घोड़े भी गेम बदल देते हैं, जल्दबाजी नहीं जोस देखा जाता है, गिरने वाले को नहीं गिरकर उप उपने वाले के लिए तालिया बजाई जाती है। किसके सांसे फूल रही है और किसके सांसे चड़ रही है। इन सबसे कहीं दूर जो अकेला ही कई सारों का मुकाबला करता है। उसके उमर नहीं होसला देखा जाता है। इस छोटे से जीवन में अंगिनत कवंडर, तुफान, सुनामी आते रहते हैं। रावन को तो हार ना ही था, क्योंकि रावन में दस दिमाग थे, जिनका मकसद और विचार एक थे, वो बढ़ता गया और बाती सब पहरता गया। जो जम जाता है, उसे बुला दिया जाता है, और जो बढ़ता जाता है, लोग उसके उमर नहीं होसला देखते हैं। तुमसे नहीं होगा, तु नहीं कर पाएगा। ये हमारे बस में नहीं है, जीतने वाले अलग होते हैं। शायद उपर से देखने वाला भी उनसे तलब होता है। ऐसी सोच से लोगों का काफिला रुपता जाता है, और कोई एक ऐसा इनसान भी होता है, जिसके उमर नहीं होसला देखा जाता है। हमारी उमर कभी जादा नहीं होती, करना चाहो तो कभी भी देर नहीं होती। जो नहीं कर पाता है, वो कम्या गिनाता रहता है, और जो हारने के बावजूद जीत की आशा रखता है, उसकी हार नहीं जीत का होसला देखा जाता है। जिन्दगी के कई पड़ाव ऐसे होते हैं जहां अपर चलते चलते इनसान अकेला हो जाता है इन पड़ाव में वैक्ती या तो सबसे आगे हो जाता है या सबसे अलग हो जाता है कुछ भी हो, भीड का हिस्सा कभी मत बनना कुछ जिन्दगी में अलग रहने वाले का डर नहीं, होसला देखा जाती पतंग की जिन्दगी छोटी होती है जब वो उड़ती है, तो बड़ी तेजी से दोड़ती है जिकने के बाद वो सीधी जमी पर नहीं आती बलकि बड़े गर्व के साथ अपना आकरी सफर तै करती है क्योंकि उसको पता है कि गिरने वालों की गहराई नहीं, उचाई देखी जाती है जीना आसान है, या तो कुछ करो या मत करो लड़ जाओ या मर जाओ, जल जाओ या आग लगा दू बीच वाले इनसान को बीच का देखा जाता है और जो जीतता है उसके उमर नहीं, वोसला देखा जाता है हम सब चंद काल के लिए इस धर्ती पर आते हैं लेकिन इस थोड़ी जिन्दगी में भी हम समय बर्बाद करने में लग जाते हैं जिसने समय के मैतों को समझ लिया, उसको जिन्दगी के समुदर का असली तेराख कहा जाता है और जो जीत जाता है उसके उमर नहीं, वोसला देखा जाता है कभी मत रुकना, आप फैल ही तो हुए हैं, जिन्दगी खतम थोड़ी हुई है अगर आप चाते हैं, तो कुछ देर नहीं हुई, उठो और लग जाओ अपने मक्सद को पुरा करने में थोड़ा वक्त ही तो जादा लगेगा, और क्या फरक पड़ता है जब जीत जाएगा तो देखना, लोग आपकी उमर नहीं, होसले की चर्चा करें उमीद है दोस्तों, आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी और आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपको वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सबस्क्राइब जरूर करें जिलती हूँ एक और नहीं वीडियो के साथ तब तक के लिए खुश रही और खुश्यां बार देए